19 साल पहले बदलाग गया था धड़कन का क्लाइमेक्स नहीं तो अंजली के माम बनते ही मर जाता देव सुनील शेटी, शिल्पा शेटी और अक्षे कुमार की धड़कन धड़कन फिल्म के गाने आज भी लोगों की जबान पर हैं यह फिल्म साल 2000 में रिलीज हुई थी फिल्म की कहानी से लेकर तीनों स्टार की एक्टिंग ने फिल्म को हिट करा दिया था इस बीच हाल ही में सुपर डांसर सुपर दंसर में शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी ने फिल्म से जुड़ा 19 साल पुराना राज खोला शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी ने यहड़ खुलासा तब किया जब सुनी शेटी सुपर डांसर के शो में बत और स्पेशल गेस्ट आये थे शो के दोरान शिल्पा और सुनील शेटी ने तुम मेरी धरकन में रहते हो गाने पर रोमांटिक डांस परफॉर्मेंस भी दी इस दोरान शिल्पा शेटी ने फिल्म के क्लाइमेक्स से जुड़े राज का खुलासा किया शिल्पा शेटी ने कहा जो फिल्म में आप लोगों ने क्लाइमेक्स देखा था पहले वे नहीं था शिल्पा ने आगे कहा इस फिल्म के क्लाइमेक्स में इसलिए बदलाव किया गया क्यूंकि फिल्म निर्माताओं को बाद में लगा कि फिल्म की हैपी एंडिंग होनी चाहिए पहले क्लाइमेक्स में दिखाया जाने वाला था कि जब अंजली, शिल्पा शेटी, देव, सुनील शेटी को यह बताती है कि वो राज, अक्षे कुमार के बच्चे की माम बनने वाली है तो यह सुनकर देव मर जाता है निर्माता को बाद में लगा कि यह फिल्म का काफी दुखद अंत हो जाएगा, इसी वज़े से कलाइमेक्स बदल दिया गया था शो के दोरान शिल्पा शेटी ने यह भी बताया कि एक वक्त ऐसा आया कि लगा फिल्म अटक न जाए जिस वक्त सुनील शेटी को साइन किया गया था वे दूसी फिल्म की शूटिंग में भी जी थे इसके बाद उनकी जगे किसी और एक्टर को लिया गया फिल्म निर्माता को बाद में लगा कि सुनील शेटी की देव का किरदार बेहतर निभा सकते है इसके बाद सुनील शेटी से दोबारा बाद की गई ऐसा करते करते फिल्म को बनने में करीब पांच साल लगे